आज 27 दिसंबर दिन सौंबार जानते हैं आज के ओमिक्रोन बेरियंट के कितने कितने मामले भारत के राज्यों में हैं और कितने लोग ओमिक्रोन से अब तक ठीक हो गए हैं तो चलिए सबसे पहले बात करें तो दिल्ली की तो दिल्ली के अंदर अब तक के सबसे अधिक मामले हैं तो दस लोग ओमिक्रोन से थीक हुए है अब तक तेलंगाना के अंदर बहीं तमिलनाडू के अंदर 34 केस हैं तो आपका 0 तिल्ली के अंदर 31 केस हैं तो और 15 अब तक ठीक हुए हैं करनाटक के अंदर मद्धपरदेश के अंदर ओमी क्रोन के 9 केस हैं तो 7 बैक्ती मद्धपरदेश में ठीक हो गए है और आंदर परदेश के अंदर अब तक 6 मामले ओमी क्रोन के हैं और 1 बैक्ती ठीक हुआ है बहीं पस्चिम मंगाल के अंदर 6 मामले ओमी क्रोन के हैं एक वैक्ति बंगाल में ठीक हो गया है हर्याना के अंदर चार मामले है ओमी क्रोन के तो दो वैक्ति हर्याना के अंदर ठीक हुए है उडिसा के अंदर चार मामले है ओमी क्रोन के और कोई भी उडिसा के अंदर ठीक नहीं हुआ है और चंडीगड के अंदर बात करें तो तीन मामले हैं ओमी क्रोन के जिसमें आपके अब तक जो हैं दो वैक्ति ठीक हो गए हैं जम्मू कस्मीर के अंदर तीन मामले हैं ओमी क्रोन के अब और तीन ही वैक्ति ठीक हुए हैं उत्तर प्रदेश के अंदर अभी करंट में दो मामले ही है ओमी क्रोन के और कहना चाहेंगे कि पता नहीं ये छिपाया जा रहा है आंकड़ा या नहीं लेकिन जो आधी कारी आंकड़ा है उत्तर प्रदेश के अंदर सबसे अधिक जंग संक्या है लेकिन ओमी क्रोन के उत्तर दो ही मामले ओमिक्रोन के हैं और दो मामले ठीक हो गए हैं हिमाचल परदेश के अंदर एक ही केस है ओमिक्रोन का और एक ठीक हो गया है लद्दाक के अंदर एक केस है ओमिक्रोन का और अभी तक कोई भी ठीक नहीं हुआ है और उत्तराखंड के अंदर भी अब जो है प्रामन मामले अब तक ठीक हो चुके हैं ओमिक्रोन से ठीक हो चुके हैं मतलब की तो ऐसे ही डेली के अपडेट पाने के लिए दोस्तों हमारे इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें सुक्रिया